वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही दवाओं से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं betahistine tablet के बारे में। आज हम जानेंगे कि ये टेबलेट कौन सी कैटेगरी की दवा है, इसके कौन-कौन से पॉपुलर ब्रांड नेम मार्केट में आते हैं, इस दवा का उपयोग कहां-कहां किया जाता है, इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट है तथा इस दवा को कितनी मात्रा में और कब लेना चाहिए और इस दवा को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो सके। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं जिससे नई-नई जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए यहाँ से आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, betahistine एक प्रकार की histamine analogue की दवा है। ये हमारे इनर ईयर के अंदर जो ब्लड फ्लो होता है उसको इम्प्रूव करता है और उसके अंदर जो एक्सेस प्रेशर जनरेट हो जाता है उसको वापस बैलेंस कर देता है, जिससे कि व्यक्ति को चक्कर नहीं आता है। दोस्तों, अगर हम इसके प्रमुख ब्रांड नेम की बात करें तो वो है Abott pharmaceuticals की vertin tablet, Sun Pharmaceuticals की Betavert tablet, Mankind pharma की vertistar tablet, Intas pharmaceutical की zevert 16 tablet और सिप्ला लिमिटेड की vertipress tablet. दोस्तों, ये दवा आपके एरिया वाइज व डॉक्टर वाइज अलग-अलग ब्रांड नेम से मिलेगी। आप इसकी जेनेरिक फॉर्म को भी काम में ले सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं betahistine tablet के प्रमुख यूजेज के बारे में। तो इसका सबसे पहला यूज है मेनियर डिजीज के अंदर। दोस्तों, अगर हम बात करें मेनियर डिजीज के सिम्टम्स के बारे में तो इसमें मरीज को नोजिया यानी कि जी मचलाना, डिजीनेस यानी कि चक्कर आना और स्पिनिंग सेंसेशन यानी कि उसके कान में सनसनी की आवाज़ सुनाई देना आदि रहते हैं। दोस्तों, ये कंडीशन अधिकतर एक कान में ज़्यादा होती है और ये बीमारी 40 से 60 साल की उम्र में ज़्यादा देखी जाती है, तो वहाँ पर डॉक्टर द्वारा betahistine को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, इसका दूसरा उपयोग है टिनिटस के अंदर। दोस्तों, टिनिटस में एक कान में मरीज को घंटियों की तरह आवाज़ सुनाई देती है और वहाँ पर भी डॉक्टर द्वारा betahistine को प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, जब भी मरीज को बार-बार चक्कर आते हैं तब भी ये दवा डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है।
दोस्तों, अगर हम इस दवा की डोज के बारे में बात करें तो ये सामान्यतः एडल्ट में 8 मिलीग्राम या 16 मिलीग्राम टेबलेट दिन में दो से तीन बार दी जाती है और अगर 24 मिलीग्राम की टेबलेट हो तो ये दिन में दो बार दी जा सकती है, यानी कि ये टोटल 48 मिलीग्राम पर डे से ज़्यादा नहीं दी जाती है। दोस्तों, इसके अलावा ये दवा बच्चों में सामान्यतः अवॉइड की जाती है, यानी बच्चों को नहीं दी जाती है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं बीटाहिस्टीन टेबलेट के प्रमुख साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसके प्रमुख साइड इफ़ेक्ट है हेडेक यानी कि सिर दर्द होना, पेल्पिटेशन यानी कि धड़कन का बढ़ जाना, पेट में गैस का बनना या फिर जलन होना, साथ ही साथ पेट का अपसेट हो जाना, मरीज को थकान महसूस होना, नींद सा आना और मरीज के शरीर पर खुजली का चलना इसके प्रमुख साइड इफ़ेक्ट है। अगर इसके अलावा भी कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको नज़र आए तो आप तुरंत डॉक्टर से मिलें और इस दवा को बंद कर दें। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इस दवा को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। दोस्तों, जिस मरीज को पेप्टिक अल्सर हो यानी कि पेट में छालों की शिकायत हो, उस मरीज को ये दवा नहीं देनी चाहिए। दूसरा, जिस मरीज को अस्थमा की शिकायत हो उसको भी इस दवा को अवॉइड किया जाना चाहिए। इसके अलावा ऐसी कोई भी महिला जो प्रेग्नेंट हो या फिर ब्रेस्ट फीडिंग मदर हो या प्रेगनेंसी की अगर प्लानिंग कर रही हो तो हमेशा इसे डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के अनुसार ही देना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा ये दवा बच्चों में सामान्यतः अवॉइड की जाती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी बीटाहिस्टीन टेबलेट के बारे में। जब भी कोई दवा लें तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। एक बार फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।